नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रामदेव और मेरे इस यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार आपका स्वागत है आज अम बात करेंगे खाने पीने की जीवन से लिकी किस तरह आमको खाना चाहिए और किस तरह खाने को पकाना चाहिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सास्त्रों के अनुसार खाना खाते समय इन 10 बातों को ध्यान रखे हेल्थ प्रोब्लम नहीं होगी सुखी जीवन और अच्छी हेल्थ के लिए बैलेंस डायेट लेना जरूरी है फुड हैबिट्स में लापरवाई करने से कई हेल्थ प्रोब्लम हो सकती है ऐसा कहती हैं कि खाना खाते समय कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो बगवान को भी खुस कर सकते हैं आज मैं बताऊंगा कि खाना खाते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए पूर्वा और उतर दिसा की तरफ मूँ करके खाना खाए ऐसा करने से बोडी को एनरजी मिलती है दक्सिंड दिसा की तरफ मूँ करके खाना असुब बाना गया है पस्चिम दिसा की और मूँ करके खाना खाने से कई बीमारिया होती है कभी भी बिस्तर पर बैटकर या लेटकर खाना ना खाए ना ही खाने को खड़े हो कर भी खाना चाहिए बैटकर खाना खाने से Indigestion, Constipation और Acidity जैसी Problem से बच सकते हैं ठाली को लकड़ी की टेबल पर रख कर खाए खाने के बर्तन हमेशा साप होने चाहिए और टूटे-फूटे बरतन में खाना नहीं करना चाहिए खाना बनाते समय किसी की बुराई न करे इससे खाने के स्वाद में फर्क पड़ता है सान्त मन से खाना बनाएंगे तो खाना स्वादिस्ट बनेगा और गर में अनाज की कभी भी कमी नहीं होगी खाना बनाने से पहले भगवान का नाम ले या फिर किसी भी भगवान के मंत्र का जाब कर सकते हैं खाना खाने से पहले अनदेवता और अनपुरुणा मा को याद करना चाहिए खाना खाने के बाद भगवान को दन्यवाद देना चाहिए परोसे उए खाने की कभी भी बुराई नहीं करनी चाहिए इससे अन देवता का अपमान होता है खाना खाने से पहले दोनों हाथ, दोनों पेर और मुँ अच्छी तरह दोले ऐसा मना जाता है कि पेरों को दोकर खाना खाने से हेल्थ अची रहती है और उम्र भी बढ़ती है दोस्तों उमीद करता हूँ कि आप सबको ये मेरा वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीस इसे लाइक कीजिए और अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल पे नहीं है तो प्लीस इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो इन फ्यूचर वीडियो से वो आपको मिल सके मैं ऐसे बहुत सारे वीडियो लाने वाला हूँ तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल बटन दिया गया है उस पर सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye